बैंगलोर से चिनने के लिए NH4 सबसे शॉर्टेस रूट है होस्कोटे जंक्शन इस रूट में एक इंपॉर्टन जगह है बैंगलोर से बाहर जाने के लिए यहां से तीन रूट है राइट में जाने से मालूर होते हुए हम होसुर पहुँच जाएंगे जब उन्हें पता चलेगा कि हम रोड से जा रहे हैं तो वो सारे रास्ते ब्लॉक कर देंगे बस, कार और सभी गाड़ी की चेकिंग होगी और हम बैंगलोर से बाहर नहीं निकल पाएंगे लेकिन चिंतामणी एक छोटी सी जगह है और उधर बस में कोई चेकिंग नहीं होती और हम सेफटी बैंगलोर से चले जाएंगे स्ट्रीट जाने से पालमनेर पहुँचेंगे जो आंदर प्रदेश में है प्रभू से हम नहीं छोड़ेंगे उसने जैसे हमारी बेज़े थी कि वैसे ही उसकी भी होनी चाहिए उसके एक्जाम के लास्ट दिन ये काम करेंगे ताकि वो बैंगलोर में ना दिखे करेंगे प्रत्रीट च्राइए जैसे हम अपने रेत। रिटिका हाई प्रदिक शेम प्रद। रिज्व डिकतल रिष्ण युद प्रुप युद आजी किसी ने मैडम को किटनेप कर लिया सर हम पुलिस को इंफर्म कर देगे नहीं बेटी की जिन्दगी का सवाल है ठीक है सर मुझे जाने दीजिए सर मुझे जाते वक्त तीनों ने एसकेप करने की कोशिश की सर जब मैंने रोका तो मुझ पर गोली चला दे मैं लेफ्टाम सर कोई चारा ने था सर सब को शूट कर दिया सर मुझे छोड़ दीए सर इसी मनोज को आने को बलो आपको मैठर का कब पता चला सर तीन महीने पहले की बात है अचानक रात में मुझे कुछ हावाज सुनाई दी और मैं उठा मैंने देखा कि मेरे सिक्यूर्टी वाले तीन-चार लड़कों को फकड़ कर रखे हुए है पूश्ताज करने पर पता चला कि वो लड़के मेरी बेटी के क्लासमेट्स हैं ये लड़के रोज मेरी बेटी को कॉलेज में तंग किया करते थे तोरी सर मैं कुछ समझा नहीं हूँ इस स्टेट में चार्ज ली हुए आपको एक साल हो गया है और कह रहें कि ये कुछ समझ में नहीं आया क्या करू सर केरला कहूं पड़ाई डली में हुई और इधर तो सारी भाषा बोलते हैं इंग्लिश हिंदी टमिल सब कुछ वो लड़के रोज कॉलेज में मेरी बेटी को टॉर्चर करते हैं और उस दिन तो वो घर के अंदर तक आ गए मेरी बेटी बहुत रूई तब मुझे समझ में आया कि मेरी बेटी को क्या प्रॉब्लेम है वो लड़के ये नहीं जानते थे कि उस लड़की का पिता कौन है अलाकि उन लोगों को पुलिस टेशन में बहुत मार पड़ी उसके बाद से मैं हमेशा डर में था कि वो लड़के मेरी बेटी से ज़रूर बदला लेंगे इसलिए बेटी के साथ हमेशा सिक्यूरिटी बेज़ता था फिर भी उन लड़कों ने मेरी बेटी को किड्नैप कर लिया ओके नुप्रॉब्लेम से दो गंटे में मैं आपकी बेटी को बचा लूँगा आप एक कंप्लेंट लिखवा दीजे वैसे तो मैं कंप्लेंट लिखवा देता पर मेरी बेटी उनके पास है उन्हें पता चला मैं पुलिस की मदद ले रहा हूँ तो वो उसकी फोटो लेकर कहीं इंटरनेट में न डाल दें पॉसिबल ये बात किसी को पता नहीं चलनी चाहिए आप अनओफिशिली ये काम कीजिए मेरी बेटी के घर आने के बाद वो लड़के जिन्दा नहीं बजने चाहिए इसलिए मैंने आपको घर पर बुला है आपने मुझे बचाया सर एनकाउंटर केस में डॉन्ट वरिग अब मेरी बारी है एक घंटे में आपकी बेटी को बजा लूँगा अभी तक पुलिस को इंफर्म कर दिया होगा आदे घंटे में सारे रूट्स ब्लॉक कर देंगे हमें अभी चलना चाहिए ट्रेन की टिकट मेरे पास है वो तेरे पास है रख सुनो पटल एक टिट्नैपिंग केस है चाल लड़के तमिल लाण उसे है उन पर अलड़ी पीजिंग का केस लागा यस सर्ण अगर पुली स्टेशन इंस्पेक्टर से बात करो और उसका लोकल अड्रेस पता करो यह अन ओफिशल है कोई केस फाइल मत करना उस लड़की का मोबाइल नंबर भेज रहा हूं उसका तीन महीनों का कॉल डीटेल तुरंट निकालो विल डूँच चलना है सर घर चलना है नेक पहले पुली स्टेशन चलो कुछ काम है उसके बाद हम ख़र चलेंगे जैसर ओई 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 प्रभू कितर आ तुम कौन हो तुम कौन हो किल गाए और ने लड़कों से घर खाली कर दिया उस केस में प्रभू नाम का एक लड़का शामिला उसके सारे डीटेल्स ही मजा तक प्रभा कर से फोन आया था केक शॉप जाईए चॉकलेट केक में ज्यादा क्रीम लगवाईए और छे केंडल्स भी लीजिए आज मेरे बेटे का बद्दे है और हैपी बद्दे अर्जू लिखवाईए ऐसे किट्नेपिंग केस को हम कभी टॉलरेट नहीं कर सकते ठेक सर्थ लड़की क के फोन नंबर्स को ट्रैक करो सर बहुती स्लोब प्रोसेस है कम से कम पांच घंटे लिए आप खुदी फोन कीजे तो जल्दी हो जाएगा सर एक आदमी है वो कहता है कि हम जिसे ढूंड रहे हैं अगर उसकी वोईस सेंपल हो तो उसे कहीं भी ढूंड सकते हैं उसके पास ए उस लड़की को किटनेप करके किदर लेके गया है उनसे लड़की सर तुम्हें नहीं पता अब याद आया कौन सी लड़की रृतिका सर गुद अब सणो एक घंटे में उस लड़की को बचाने वाला हूं उसके बाद प्रभू और उसके फ्रेंज का एंड का एंड कांटर क नहीं छोड़ूगा तो जल्दी से कहानी सुना और कॉपरिट कर और मैं यह कहकर तुम्हें छोड़ दूँगा कि तुम्हारे इस केस से कोई रिलेशन नहीं है यूल भी फ्री हाँ अपारवतीव हाँ मेरा चिकू आपने मेरे लिए बेंटन गिफ ले लिया है और तुम्हारे लिए एक सप्राइज भी है और देखो अभी डेडी बिजी है जल्दी आ जाओंगा सूपर मैं की तरह बेंटन नोट सूपर मैं बेंटन नोट सूपर मैं बीड़ बॉय सर अभी बेंटन में सर बहुत सारी नहीं अच्छी वराइटीज आएंगे सर बहुत सारी वराइटीज और बच्चों के लिए बहुत अच्छी हैं सर आप उसमें से सेलेट कर सकते हैं अच्छी में अच्छी आप इस अच्छी आप इस अच्छी आप इस प्रॉशा कीजिए वो मेरे फ्रेंड्स नहीं थे सर वो मारी स्टेट से थे इसलें मैंने उन्हें में पीजे अकोमेडेशन दिलवाया था सर लेकिन आज मुझे भसा कर यहां से भाग गये सर रितिका मेरी गल्फ्रेंड है और हम दोनों को अलग करने के लिए प्रभु ने बहुत कोशिश की सर और जब रितिका भी नहीं मानी सर तो उसने रितिका को किड़ाब किया सर प्र मुझे सिर्फ सच बताना ओके शुरू जाओ सर रितिका और मैं अबलो मैं और रितिका आए फ़ाइजी से एक साथ पढ़ते थे शार और वो हमेशा मेरे पास आकर बैठती थी कॉलेज में सभी दोस्त बोलते थे वी आर मेट फॉर एच अधर सब कुछ ठीक चल रहा था और हम दोनों बहुत खुश थे तभी प्रभु ने हमारी सिंदेगे में एंट्री की सब्सक्राइब हलो मैं नेम इस प्रभु आम कमिंग फ्रम चैन्ने आए आए अर्लियर आए बिफोर आम स्टुडिद अ यह तो हमारे जासा इंग्लिश बोलता है मैं अंग्रेजी नहीं बोल सकता हूं अंग्रेजी अच्छी नहीं है मेरी मेरा नाम प्रभु है मैं चन्ने से आया हूं यहां कई लोगों के मूझ से सुनाए कि उन्हें 70% मिले 80% मिले मैंने तो बहुत महनत की लेकिन मुझे 42% मिले मैं लगता है पढ़ाय लिखाई में तो यह अच्छा है स्पीच अच्छी लेता है मैं बीएसी फिजिक्स के लिए एडमिशन ले रहा था लेकिन डिगरी नहीं मिले इसके अलावा मैं क्रिकेट खिलता हूं यूनिवेसिटी की बॉक्सिंग टीम में था मैं सब कुछ करता ह लेकिन वैसे में कोई भी एक काम पूरा नहीं करता मैं बहुत ही सिंपल इंसान हूं थैंक्यो अच्छा तुने हिंदी में बात की वैसे मेरी इंग्लिश पूर यार चिन्ने में रहते हो गया हाँ चन्ने में सुट्टा मारता है या प्रभू ने अपने सारे स्टेट के लड शिशत आर चिर आर चिर गॉल आइं है यो लड़का मारे क्लास में पढ़ते है छे लुक्त, है रिए कमिंग फ्रॉम तर जगह पे औली स्टे वन रूम यू आरेंच प्रीज पूर आप हंडी में बोलिय लू हम हंडी समझते है ये भी अप ही के स्टेट से है इसका घर उध बस, बैंगलोर कमिंग, विकाज हम अच्छे अच्छे का इटम पटा कर पब में जागरदार उपी कर हैपी रहने के लिए हैं, मैं तो दीदी के गर में रहता हूं, पुछ नहीं कर पाता हूं, तो यू ओनली अरेंज हो के, पहले गलत इंगलिश बुलना बंद करो यार, अच जुपकर यार, सारी आइटम इस ही के पास हा, समझा कर, ब्रो, तुम तो चहरे से जेम्स बॉन दिखते हो, हमारे लिए रूम अरे रेंज करना तो तुमारे बाए हाथ का खेले, ओके, I'll help you out, कहीं PG के लिए देखता हूं, रेंज करता हूं, अडवांस कम भी दिया तो भी जी का मतलब, पैंगे, और तुम लोग जैसे सोच रहे हो, वैसे आइटम को उधर ले जा नहीं सकते, बाखी मैं समाल लूँगा, अंटी, मैंने आपको बताया था न, वो मेरे फ्रेंड्स आने वाले है, जो एडवांस मैंने आपको दिया था, वो इन ही के लिए दिया था, देपक, तुम्हारे फ्रेंड्स हैं, इसलिए मैं अलाव कर रही हूँ, मेरे यहां ड्रिंक्स लेना मना है, क्या बोल रही है यार यह, कह रही है यहां धारू की ना मना है, पढ़ाई के बिना जी सकते, धारू के बिना हम कैसे जिएंगे, वो तो हमारी जिंदगी है यार, स अवांस लेने से पहरे रूस बता नहीं सकती थी, यहां अटी ऐसे ही बोलती है यार, और हम भी आंटी के लिए शरीफ ही रहेंगे, यार कुछ बोलना चुक को है तू, इसे नशा नहीं होता, इसे लड़कियां पीकर बिंदास अपने घर चली जाती है, यह मुदली, क्या ह पीएगा नहीं क्या, क्या हुआ, हमारे माबाब कितनी तकलीफ उठाकर हमें पढ़ाते हैं, और हम उनकी महनत की कमाई पीने में उड़ा देते हैं, अरे यार, मैं बता रहा हूँ, यह हमारी इसत की पूरी वाट लगा देगा, क्या है तू, निकल जा यहां से, बाहर चले करने की कोशिश करते थे, लेकिन हमने उन्हें टोटली अवाइड कर दिया था, तब एक दिन एक लड़के ने रितिका को डांस के लिए बलाया, मैंने उसे रोकने की कोशिश की, लेकिन उसके दोस्तने मुझसे बत्तम इजी की से थे, और शॉरी मेरा ध्यान नहीं था, प्रभू के कहते ही, जब वो लड़के वहां से चले गए, तो ऐसा लगा कि प्रभू नहीं, वो पूरा ड्रामा सेट किया था, लड़कियों को पब में लाना कोई बड़ी बात नहीं है, उनका खयाल रखना चाहिए, पहले लड़की की देख भाल करना सीख ले, बाद में लड़की पटाना, वो लोग वापस आयों से पहले लड़की को लेकर यासा निखले, देखता क्या है, जाना, वो इस इंसिडेंट के बाद, रिटिका को प्रभू पर और ज्यादा इंट्रस्ट होने लागा, अमार, कृँ कूँ से बाद कर रहा हू ऐ है, तू काहँ है यह दोई कर देखने लाए, यह स्थे की देखने पर चयाद मेर्व मेरे, भभू झाहिए, हम्जह समझ आ रहा है तूल रोक वभु घटिका कर एप कि कि एया है? हाई प्रभूर है कुमिये था पहसा पता हाई प्रभु। हाई lotta ईोई हाई अंदर नहीं आ रहा है? शू कावेट एट पर रहा हूं कार्तिक लेने करा है वे, मैंने बताया था ना, शूस कमपल सरी, लेकिन ये तो नहीं बताया था ना, कि विना शूस के पप के अंदर छोड़ेंगे ये नहीं, प्रभू, एफवे पे मैंने तुम्हें फ्रेंड रिक्वेस्ट भीजी है, मुझे याद करना हां, ओके, भूलना मत, वृत्तिका उसस आती थी सर, और मैं जानता था कि उससे इस वजए से बहुत प्रब्लम सोने वाली है, इसलिए मैंने उसे बाहर बुलाया, वो आई, लेकिन प्रभू भी साथ आया, इसलिए मैं कुछ बोलना ही पाया या, जीपक, गाड़ी में पार्क करता हूँ तुझा, ये बैंगलोर ए मुजिम रोड, मार्क स्ट्रीट, यहां बाग कर दूँ गया, नाए, ओके, ओके, अरे तुझा, इसलिए प्रभू को फोन किया, इसलिए प्रभू को फोन किया, और उसका फोन सुचॉप था, गढ़ जाकर फेस्बुक से मेसेज भेजने को सोचा सर, प्रट काड़ी काफी देर हो चुकी थी, मैंने सुचा प्रभू रितिका की लाइफ बरबाद कर देगा, लेकिन उसने कर दी, इपक, कहा गया था तू, यह सवाल तो मुझे बूच रा जाएगे तुमसे, पता है कॉफी शॉप की एंट्रेस पे कितने देर इंतजार किया, वहां जगा नही बैटरी बहुत लो थी ना, तो स्विच आफ कर दिया, तेरा बहुत वेट किया, तो नहीं आया तो मैंने उसे ओटो में ही घर चोड़ दिया, अच्छली यह मेरा ही प्लान था, अच्छा, आया या, इस कल इस बिग पेन, दिन बर लड़कों के साथ रहना और लेट नाइट पार्टी इटेंड करना, इतना मॉडर्न कल्चर मुझ से से नहीं होता है अब तक मैंना इंजोई किया, अब तू मसे ले तिरी मुझा से मैं पंच गया या, अरे लेगा, आधा थी का थैका हाई प्रभूवी है कि अला करें गांद करोग्याइज टाने दाने परभू के पास बैठोंगे तो मुझे सब्जेक्ट्स में हेल्प भी मिल जाएगी सब्जेक्ट्स हमज़के क्या कर मैं चाहती हो ऐसे तो में भी बात कर सकता हूं अब बस करो यार तुम तो छे केには इसे फिलोग और तुम करोगे यह जीनियस उसकी बात सुनकर मैं बहुत इरिटेट गया था और मुझे बहुत कुस्सा भी रहा था Rethika Sir Answer my question Deepak I said answer my question Deepak answer answer Gorilla Gorilla sir What? यार यह तो बिल्कुली डफर है Sir is it chimpanzee? Deepak इस वोग मुझ पे हस्क्यू रहे है तो यह है पूरी डफर है Get out from my class Hey Ritu Sorry यार मैं इस तम गोरिला का फोटो देख रहा था यार इसलिए ने गोरिला के दिया I trusted you You made a fool out of me वो मेरे बाले में क्या सोचेगा अच्छा तो तुम्हे उसकी फिक्र है कि वो क्या सोचेगा इसलिए लडगियां को पागल गयते है क्या कहा गुस्सा क्यों होती हो उस दिन पब में प्रभू ने लड़कों को क्या भगा दिया तुम तो उसको हीरो समझने लगी उन लड़कों को बैंगलोर में सिर्फ दो चीज़ चाहिए एक आइटम और एक दारू तुमें पता है प्रभु ने मेठ साथ कॉनसी बैट लगाय हुई कॉनसी बैट लगाई तुमें थाकर पादो तुम जूट बोल रहे हो अनुमैं अब मैं उससे बात नहीं करूंगी प्रभू के बारे में मैंने जो जो रितिका से का वो रितिका मान गई उस दिन मैं बहुत कुछ था उस दिन शाम को मेरे घर से फोन आया कि मेरी मा की तब है ठीक नहीं है और मैं उसी रात को अपने गाउं चला गया थोड़े दिन बात जब मैं वापस लोटा अपना बैक पीजी वालों के रूम में रख कर रितिका को मैं प्रपोस करना चाहता था सर लेकिन लव यो अलविट्चू प्रभू आए यह कैसे हुआ वही तो मुझे भी समझ नहीं है सर आओ दिपक हम आभी आये हैं हाँ मैं भी दर्वाजा नौक करना चाहिए था ना मेरे तो सुनते ही होश उड़ गए सर जब उसने कहा कि दर्वाजा नौक कर आना चाहिए था ना मुझे तो बहुत बोरा लागा सर क्या हु होगा जिसकी मजह से रितिका उसको आई लव यू अई लव यू गह रही थी उसकी बाद भी तुम उसके साथ क्यों रहे जो भी हो सर रितिका मेरी गल्फरेंड है मैं उन लड़कों के साथ ही रहकर उन डोनों का रिलेशन्शिप टोड़ने की कोशिश कर रहा था सर लेकिन एक दिन प्रभू बारिश में भीग कर खार पर आया खाना खाने के टाइम पर आजाना जाहिए था आप जाई आए अंटी मैं खालूंगा आ इंदर लेट आओगे तो गेट ही नहीं खुलूंगी और खाना भी नहीं दूरी यहों आइटम के साथ खूब मज़े करके आया लगता है अरे इसके तो चेहरे पर चोट लगी है उसके चेहरे पर बहुत चोट लगी थी सर उसके चेहरे पर मुझे लगा कि कोई बहुत सीरियस प्रॉब्लम होई होगी उसके साथ सर फेस्बूक अपडेट दिखने से लगता है की यह कंफर्म लव मैटर है सर उसके फैमिली के बारे में पता किया सर चेन्ने में उसके जीज़ा एक क्रेमिनल लॉयर है सर इस लड़के पर केस भी दर्ज़ है सर एसाई को मार देगा एसाई को मार देगा और केस चार महीने पहले ही हुआ है सर ओके तेंक यू सर येस मनुच वाइ यू डिद इस सर मैं कुछ समझा नहीं आपने क्यों नहीं बताया कि आपकी बेटी उस लड़के से प्यार कर दी ती इसलिए उसके साथ भाग गई लेकिन ये सब तुम्हें कैसे आप नहीं बताएंगे तो हमें पता नहीं चलेगा आपने जूट कहा इसलिए इन्वेस्टिकिशन में हमारा काफी वक्त बरबाद होगे सर अभी तक मैं उस प्रेस मीट को भूल नहीं पाया हूँ प्रूफ के साथ बात करना समझे मेरी उस हरकत के बाद से मीडिया मेरे अगेंस्ट हो गई मुझे डर था कि इस बात को प्रेस मेरे खिलाफ यूज करेगी इसलिए मैंने तुमसे जूट बोला मुझसे गलती हो गई पर मेरी हेल्प करो प्लीज अभी तो बस इतना ही कह सकता हूँ अब अब एक लिस्ट टेल में वाट तो एक्चुली नो एक महीने पहले नाइट मीटिंग के बाद मैं घर लॉट रहा था तेज बारिश हो रही थी रोड में उस समय कोई भी नहीं था और तब एक लड़की ने मुझसे दिफ्ट मांगी गाड़ी रोको मैं और मेरी गल्फ्रेंट बाइक में जा रहे थे अब मेरी बाइक खराब होगी है आप हमें जंक्शन तक लिप दे सकते हैं मैं अकिला होता तो कोई बात नहीं हूँ लिकिन मेरी गल्फ्रेंट भी साथ मैं प्लीज ठीक है आज़ो थैंक्स सर प्रभू, नो प्रभू तो मेरे टैड है उस लड़के को तो वही मा डालता मैं लेकिन बेटी के सामने कुछ करना नहीं चाहता था इसलिए कुछ नहीं किया मैंने उसी समय सोचा कि रिजिका को अपनी बेहन के घर भेज़ दूगा लेकिन मेरी बेहन ने का कि एक्जाम के बाद वो उसे ले जाएगी आज लास्ट एक्जाम था शाम को भेजने वाला था तब तक कि ये सब हो गया आज रात बारा बज़े से पहले बिना किसी को पता चले उसे पकड़ना होगा क्या का? रात को बारा बज़े से पहले क्यों रात को बारा बज़े वो अठारा साल की हो जाएगी बालिग हो जाएगी वो इसलिए मैंने किड्नैपिंग का बहाना बनाया ताकि आप तुरंट एक्षन लेंगे सर आप क्यों चिंता करते हो you are a very powerful man आप कुछ भी कर सकते हैं सही है मैं बहुत पावर्फुल हूँ लेकिन मीडिया वाले तो यही कहेंगे ना कि मैंने जबरदस्ती एक बालिग लड़की को घर में बंद करके रखा है और ऐसा करने से मेरा पॉलिटिकल और सोशल इमेज पूरी तरह से डैमेज हो जाएगा इस ते चुब बैठाओं ठीके सर एक केस फाइल कर दीजिए नहीं यह किसी को पता नहीं चलना चाहिए यह किड्नैबिंग केस नहीं है यह आपका परसनल इशू है आपके फॉल्स इंकाउंटर केस से मैंन उन लड़कों ने विरिनावन एक्स्प्रेस में चन्ने के लिए टिकट बुक किया है सर उनके साथ रिदिका नाम की एक लड़की भी है सर अओके हमें उसे कोई लिना देना नहीं है स्टेशन की चारो तरफ हमारे आदमियों को तैनाद कर दो सिवल्स में मुझे लगा कि उनका कोई बड़ा प्लान है इसलिए आपकी बेटी को उठाए लेकिन बिचारे उनको ये भी नहीं पता कि अपने ही नाम से टिकेट बुक करने से फस सकते हैं बच्चे हैं बिचारों सर हमारा एक आदमी वो कि स्टॉल पे खड़ा है सर वो सिवल ड्रेस में है सर और कुछ प्लेटफोर्म नुबर चार पर यूनिफॉर्म में है सर यूनिफॉर्म वालों को अटा दो सिवल ड्रेस वालों को रहे लिए लिए ओके स्टेशन पे उस एज ग्रूप के सभी लोग छार पर अट्यक्स पेसाफ धां सर ग two-day वो फिस चुटने में कि अ कितनी देरे चुटने में चारिये बाकी है सर ले लेकिन वो दौनों आया नहीं सर वो लोग लास मिट में आकर चुझगे या, टेल में, ओके, ओके, सर, हमें जिन दोनों की तलाश है, वो दोनों दूसरे एंटरेंस पर दिखाए रिया, सर नाम क्या है, एफ़ान, गल्फनेट है, हाँ, गल्फनेट, निकल, बहुत दे बॉइ, मैं जल्दी आ जाओंगा, ठीक है, मामी को फोन दो, मामी, हाँ, पारवती, मैंने कितनी बार काया, अर्जुन से फोन मत कराओ, मैं ड्यूटी पर मुँँ, मैं कैसे कह सकता हूँ कि कब और कहां मुझे ड्यूटी पर जाना पड़ेगा, ऐसे सवाल मत पूछो, मेरे लिए भी अर्जुन का ब़र्दे इंपोर्टन्ट है, ठीक है, ड्यूटी खतम होते ही आता हूँ, आई लव यू, बाई, सर, ट्रेन में अगर गय तो गय कैसे होंगे, चला हॉस्पेट आगया, हॉस्पेट, हॉस्पेट, उत्रो, उत्रो, सब ठीक है ना, सब ठीक, रिटिका फोन देना, तुम जाओ अंदर बैठो, उसे साई ने आकर तुमारे पती को उठाये ना? हाँ सर फिर क्यों कह रही हो कि उसने नहीं उठाया? ना उसे देख लूँगा अरे क्या सर आप भी हमेशा पुलिस वालों से पंगा लेते रहते हैं सर मैं पुलिस टेशन बिना जाय भी रह सकता हूँ लेकिन उसे तो कोट आना ही पड़ेगा ना? तो डर उसे लगना चाहिए तुम चिंता मत करो शाम को तेरा पती घर आ जाएगा क्या हुआ प्रभू? वो साथ में है अभी काया है? औसकोटे जंक्शन के पास चाहेगी दुकान में पहले स्टेट से बाहर निकलो बस थोड़ी देर में यहां से निकलेंगे और होसूर के रास्ते से आएगे आरे वो रूट बहुत लंबा है नई जीजू उन्हें पता चल गया होगा हम ट्रेन से नहीं आ रहे हैं इसलिए वो रास्ता ब्लॉक करवाएगे और हर कोई जानता है कि NH4 सबसे शॉर्टेस रोड है इसलिए इस रूट पर चेकिंग तो होगी होसूर रूट फ्री मिलेगा हम मालूर के रास्ते से आसानी से पहुंच जाएगे यह दिमाग पढ़ाई में लगा अगरो क्या कहा जीजू? मैंने कहा यह दिमाग पढ़ाई में लगाना चाहिए दबल कर जाना वसूर चेक्पोस को अलट कर दो होस्पेच स्टेशन को भी इंफर्म कर दो उन लड़कों की फोटोग्राफ सारे पुलिस टेशन में भेज दो एंड उस नमबर को ट्रेक करते रहना सब्सक्राइब के लिए कमिशनर साहिब ने इस साल इसको अवार्ड दिया है ओके चलो यहां से निकलते हैं यहां ज्यादा देर रुखनी सकते बोलो सब्सक्राइब कर दिया सब्सक्राइब और थोड़ी दिर में वो लोग फोन स्वेचान करेंगे सब्सक्राइब कर दिया सब्सक्राइब कर सकते हैं यू इडियाट मुझे हर वाक्त रुनिंग कमेंटरी मत दो वो लोग अभी किदर है वो लोकेट कर अ ओके सर वो नया नंबर मुझे एसमेश करो आइवर दूएट सब्सक्राइब प्रभू बले सा गई अब क्यों करें हूं डरों मत टेंशन मतलों अगर डर जाओगे तो पकड़े जाओगे हिंदी पिचर में ने देखा किया हमें पकड़ने के लावा उनकी पास बहुत सारे काम हैं कूल हो जाओ क्या हूं कूल हुआ हूंरां नौकिया का चार्जर है क्या सर को चार्जर दे दू अरे यह तो कुछ जधा ही क्यों चल्बारए चलो चलते है सर होजकुटे जंस्शन पर ही मोबाइल का लोकेशन है, ऐड्रेस पता करकर कि आपको इन फंक को तो तों सर्द कमन फास वो बाइक किसकी है? पता नहीं सिर्थ तुमारों फोन टैप हो रहा होगा और हम मालूर से जाने वाले थे इसलिए वहाँ चेकिंग बढ़ा दी होगी हम एनेच 4 से जाएंगे वो हमारे लिए सेफ भी है सिम बदलने के बाद वो आयमी आई से ट्रैक करेंगे इसलिए मैंने फोन वहीं छोड़ दिया था आयमी आई नमबर से कैसे टैप कर सकते हैं सिम कार्ट से हैंडसेट नमबर का पता लगा सकते हैं सर सभी हैंडसेट का एक यूनिक नमबर होता है सर वही आयमी आई नमबर है सर और उस हैंडसेट से जितने भी नमबर को फोन किया गया है हम पता लगा सकते हैं सर और उस सिम से हम नय हैंड सेट का भी पता लगा सकते हैं और उसी तरह से उस हैंड सेट के IMEI नंबर से जितने भी सिम यूज किये गये हैं हम उसका पता लगा सकते हैं सर और इस तरह से उस सिम कार्ड से जितने भी 3, 4, 5, Sir कुछ दिनों बाद तुम्हारे डाड मान जाएंगे फिक्रमत करो अरे यार ये नंबर किसी गो कैसे बता चाहिए सनो, फोन सुच आफ कर दो हलो हलो प्रभू कान बोल रहा है नए सिम के लिए कॉंग्रेचुलेशन्स प्लान अच्छा है मैं इसे भी मनोज बोल रहा है हां बोलिये अंडरेज लड़की को भागा कर ले जाने से क्या होता है पता है तुनको साथ साल की साथ साल की सजार सेवन लॉंग येर्स सर अक्यूस्ट के सेल के पास मनोज सर भी है उसके डैड ने कंप्लेइन किये अगर उसके डैड कंप्लेइन करेंगे तो सारी दुनिया को पता चल जाएगा इसलिए सिंपल है उसके डैड ने कंप्लेइन नहीं कि सर और एक्यूस डेक्वी लोकेशन पर है बिना कंप्लेइन बिना एफ आयार उस लड़की का फोन टैप करना और मेरा फोन ट्रैक करना ये भी गलत है आप फस सकते हैं उसके डैड को बचाने के चक्कर में आपकी डैथ हो सकती है उस लड़की को मुझे अे अंड़ इवर कर दो मैं तुम्हें माव कर दूगा वन्ना पकड तो लूँगा मैं तुम्हें और तुम्हें बर्बात कर दूँगा बेले मुझे पकड कर दिखाऊ उसके बाद मुझे बर्बात करने केija के बारे में शुछना Micolo सर या आप और एक्यूस डे की लोकेशन पर है सर डूं शाउट एक्जेक्ट लोकेशन लागा सर वो लगबग आपसे तीन सो मिटर की दूरी पर है सर बहुत देर से ही की जगे पर सिगनल दिखा रहा है सर पुलीस हमारे मोबाल ट्रैक कर रहे हैं इसलिए इस वक्त मुझे पूच आफ करना होगा पून आफ कर दिया अब वह आप ट्रैक नहीं कर पाएंगे अगा कि अ कि अ तब तक आपने मुझे पोटो नहीं बेजी थी तो आपने उनका बाइक नमबर नोट कर लिया हैं बाइक नहीं सर कार में गए हैं सर कार में यस सर प्लाइक कलर की सिडान टाइप कार है सर तमिलनाडू का रइस्टेशन है हेलो सर हाइवे पेटरल को इंफों कर दो नाका बंदीगर निकलिको गाड़ी लेका हमारा नया नमबर उन्होंने ट्रैक किया मतलब उन्हें पता चल गया है कि हमें नेच 4 से जा रहे हैं आगे पुलिस गाड़ियां चेक करी होंगी हमें कुछ सोचना होगा कि इतने भी काले रंके कार आ रहे हैं सबको रोको और उनके डॉकमेंट्स चेक करो यह लोग तो सिर्फ काले रंके कारों को चेक कर रहे हैं कहीं पुलिस को पर शक तो नहीं हो गया फोन अन करके सबको मेसेज करो कार्थी का मेसेज है हाइवी पे सब भी काले रंकी गाड़ी को चेक कर रहे है उमेश अपने घर पर होगा ना हाँ उसे एसमस बेज बंगार पेट स्टेशन आने के लिए सार हम जो नंबर ट्रेक कर रहे थे उसमें से एक नंबर से बंगार पेट नंबर पर एसमस बेजा सर कम टू बंगार पेट बस स्टेशन ऐसमस सर अजय ठीक है पेट्रोल को इंफर्म कर दोगे वो लड़का बस टेंड आएगा है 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 बंगार पेट में हम गाड़ी चेंज कर लेंगे उसके बाद प्रॉब्लम नहीं होगी तुम मेरे साथ रहो के तो मुझे सिंदेगी बड़ प्रॉब्लम नहीं होगी कि अजय जय बड़ाचा प्रोच लडर झाल झाल रभू उमेश आ गया हालो पगार पेट हावे पेट्रोल रिपोर्टिंग सार गाड़ी को पकड़ लिया सार और वो लड़के एक ही लड़का है सार सार को बताओ बाकी लगए किता रहा है वो कहां गए मुझे नहीं पता सर और पताओगा तो भी मैं क्यूं बताओं ते नहीं पताओगा मुझे बताओगा मैं नहीं जानता हूँ नहीं बताओगा तुमें तुछे जानता हूँ प्रभू और रिप्राइब प्रभू और रिटी का बताता हूं एक गंडे पहले मुझे एक इसे में साया था सर मुझे बंगर पिट सेशन आने को कहा था मुझे कार देकर प्रभू और रितिका ट्रेन में चले गए सर कौनसी ट्रेन भी गए हैं मैं नहीं जानता सर विर्दावन एक्सपेस ब्रिंदावन एक्सपेस है हा सर अगला स्टेशन कौन सा है कुपपम सर यहां से 18 किलोमेटर है पास पास लव के लिए फ्रेंड्स को हेल्प करते हैं यह जित लव नहीं है सर इसके पीछे कान ही है सर एक प्रभू बारिश में भाइक बिगड़ गई थी लिफ्ट मांगने के लिए उसके पिताजी की गाड़ी मिले पता नहीं है रितिका का क्या हुआ होगा उसके डैड ने कल उसे कॉलेज नहीं भेजा तो ए ऐसा कुछ नहीं होगा तो चुपकर अरे तुम लोग उसके डैड को नहीं जानते हो यार बहुत खतरना अकादमी है वो वो रितिका को कॉलेज नहीं भेजेगा जब तक मैं उसका दोस्त था मैं उसका खयाल रखता था और तुम्हारी वजह से उसकी लाइफ स्पोईल हो गए अब बसकर तू मेरी बास सुन हम सब तेरे साथ हैं जो होगा अरे मुलक का क्यों बैठा यार हमारी टीम जीत गई यार उसकी गल्फ्रेंट घर में बंद है वो कहां से खुशी मनाएगा यह बहुत ज्यादा बोल रहा है यार मैं तो सची बोल रहा हूं ना चल यार जाकर पीते हैं हाँ हाँ चलो चलो के पीते हैं आज मैं स्पॉंसर कर पुद्र देते हैं उनके जन्ल दिन पर उनके छोटे भाई की तरफ से खांणा पीना फ्री है जो जिसको खाना है जीबingt शौत करते हैं हम आप सभी का स्वागत करते हैं मिनिस्टर साहब के जन्म दिन की खुशी में मैं एक गाना पेश करता हूँ है उसी लिए तो हम दोस्ते हैं जब सब कुछ फ्री मिल रहा है तो हम कैसे छोड़ सकते हैं माबब का पैस्ट रिटिका से मिलना मैं तुम दोने को मिलवाऊंगा मैं मिलवाऊंगा चल मेरे साथ मजाक नहीं है अगर पकड़े गए तो सब की बैंड बच जाएगी तो चुपकर हम दोस्ते तो दोस्ते निवाएंगे समझा तुम लोग समझोगे ने तुम सब लोग यार ये छोड़ी सी दिवार है स्कूल में इससे उंचूची दिवारे हमने कूदी है समझा आजा लग जा काम में all the best भाई भाईयों हम लोग ने बहुत पी रखी है हमें घर चलना चाहिए नए मैं बलकुल ठीक हूं वैसे भाईया केला है उसे सपोर्ट करना चाहिए समझा है हम खुद को तो सपोर्ट करने ही पा रहे हैं उसे का सपोर्ट करेंगे कि अ अल्हण केंट करें जाक стран करें फार्मुट करेंडें ÜIGHT की फ्रीष में आफ है hundred a struck पूर्म मुजे कई देर एक्र है कुछ यह है क्शूदी वाला है मैं तुम दोल्स को मिलवाऊं गाई तुम दोनों को मिल ज़ए कूला आखत निरोख पाएगे, फिकर नॉट भाई, लगता सगुन अच्छा है, गर के लाइट भी ओन हो गई है, भाई तु नीचे उतर कौन है वहाँ, कौन शर्मचार है, कौन है वहाँ, क्या करो यहाँ पर I think some problem, we go home, okay? अब क्या घर जाएं, क्या? अब हमारा क्या होगा कालिया अ इस अ क्या दरुबद थी चुपचप कॉलेज से सिधा घर नी जा सकते थे, ऐसे लोगों से दोस्ति क्यों करते हो हम चलो ठीक है घर पे जाओ, बोलाना घर जाओ मैं आपके कॉलेज के अंदर तो नहीं आया ना क्रितिका के पिता जी के कहने पर सब को कॉलेज के एंट्रेंस पे अंडर वेर पे खड़ा कर दिया और बोग बेज़ ज़िती की और आप इन बदमाश लड़कों की तरफदारी कर रहे हैं तुम्हारे चक्कर में मैं चार्ट दिन से वर्काउट नहीं कर पा रहा हूँ यह सब रोकने के लिए कॉलेज मेनेट्मेंट ने बहुत कोशिश की लेकिन वो इंस्पेक्टर मानने को ही तयार नहीं था यह हमको घूर क्यो रहे हैं उसके बाद हमने प्रभू के जीजा जी को यहां बुलाया वो चिन्ने में बहुत बड़े वकील है सर मैजिस्ट्रेट के कहने से मैं इन लोगों को छोड़ रहा हूँ नहीं तो बहुत बड़ा केस बनाता सिर्फ एक्जाम देने के लिए यह लोग यहां आ सकते हैं अगर उसके अलावा यह लोग यहां दिखाए दिये तो मैं इने अरेश्ट कर लूँगा हमें अची तोरह पता है क्या करना है आप फॉर्मिलटीज कीजिए ठीक है इस पर साइन करवा दीजिए इसमें लिखा हुआ है कि उस लड़की के साथ इसका कोई संबंद नहीं है अच्छा वो तुने पीपर पे साइन कर दिया मुझको लगा कि फिल्मी हीरो की तरह फिल्मी स्ट्राइल मैं भी बोलेगा कि प्यार कभी जुकता नहीं और मैं कभी साइन नहीं करूंगा वो लोग वैसे परिशान है तुम और परिशान कर रहे हो मेरे भाई कुल लोगों ने कैसे मारा आपने देखा नहीं क्यों उस लड़की को उठाने से सब ठीक हो जाएगा अभी तो इसका केस किसी तरह से सॉल्फ किया है और अब तुम क्या चाहती हो नया केस चालू करूं क्या प्रभू तू कुछ बोलता क्यों नहीं मेरी वज़ा से इन सबको प्रब्लम हो रही है फैर छोड़ो प्रभू तू कुछ भी मत सोच लड़की को उठा लेते हैं रभ अब वापस जा रहा हूं ठीक है विटा हमने उस लड़की को उठाने का फैसला किया है पागलो जैसी बात मत करो इतने बड़े इश्यू को किसी तरह सॉल्फ किया उस लड़की को बूल जाओ मेरे बिना वह अपनी जान दे देगी और मैंने उसे साथ देने का वादा किया ह आप चाहते हैं मैं उसे छोड़ दू तो क्या करना चाहते हो उसे यहां लाकर तुम उसकी देख बाल कैसे करोगे यह दोनों अलग बात हैं जी जो अगर अभी मैंने कदम नहीं उठाय तो आगे कुछ नहीं कर पाऊंगा तुम मेरी बात समझ नहीं रहे हो तुम बहुत उसके बाद रितिका को चनना ही लेकर आने के लिए हम लोग उने प्लाइन किया सर रिख सब्सक्राइब कर दोंगें इसका थ्यान रखना इसे किसी भी फ्रेंड को फोन मत करने रहे हैं इसके अ जिए जिखाओ, अल्रिजर्व कंपार्टमेंट का है, आप उदर नहीं जा सकते हैं, एसी कंपार्टमेंट को पार करने के लिए अगले स्टेशन के सिगनल तक भुखना पड़ेगा, अगले स्टेशन के लिए सिगनल है? हाँ है, उदर गाड़ी रुकेगी? हाँ रुकेगी, क्या हुआ? कुपम रेल्वे स्टेशन पे एक गाड़ी पे जा रही है, तुमने कहा हो वो सेंट्रल रेल्वे स्टेशन में है, और आप कहरे हो ट्रेन में सफर कर रहे है, मुझे कितना सीरियस मेटर हैं तुम जानते हो ना, तॉरी, जो ठीक लगे करो, पर मेरी बेटी को वापस लेगा रहा हूँ, ठीक है, स्टेशन आ गया है, टीसी से बात करते हैं, रबू, आ थास्टी, रथीका, हम, यह, हुआ, मैनोज मैनन, कूँ, लटो बातो, मेरा हाथ छोड़ो तुम हो कौन उचे कहां नहीं जा रहे हो हां उस लड़के से बचाने के लिए तुमारे पिता जम मुझे भीज़े चलो प्लेज़ दो डूंट शाउट बना तेरे बॉइफिल को यहीं टपका दूमा शाउट छोड़ो छोड़ो मेरा हाथ I don't want to go जोड़ो मैं उस तड़के के साथ खुश हो सब प्लीज मुझे छोड़ो रिटिका रभू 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 रिटिका रिटिकाद जालो मेरा रिटिकाद मुझे चोड़ो तुम ऐसे उसे तोड़ नहीं पाऊगी यूल हर्ट योसल्फ मैं उन्हें फोन कर देता हूं कि हम लोग घर आ रहे हैं तुमझ में नहीं आ रहा है बेव कुफों से पहला पड़ा है कास हाँ क्या हुआ याज की बेटी मेरे साथ है लीजिए उससे बात कीजिए रिटिका मेरे पेटी सर स्पीकर पे है स्पीकर अन की है ओके पेटी मुझसे बात क्यों नहीं कर रही हो याज मेरे बच्ची याज मेरे बच्ची अहसा मत बोलो सर यह कुछ दिन के लिए आसा ही बोलेगी डॉन्ट वर्यी टायम विल हील एर्रिटिंग इस उमर में तुम लोगों को लव ही सबसे बड़ा लगया उसके लिए कोई भी रिस्क लेने के लिए तैयार हो जाओगे लेकिन धीरे धीरे वक्त के साथ समझ में आएगा ये सब गलत था क्योंकि उस वक्त सुसाइटी में एक स्टेटस की जरुत पड़ेगी तुम्हारे बच्चों के लिए तुम्हें फ्यूचर प्लान करना पड़ेगा उसके लिए पैसे चाहिए रितिका मैं नहीं कहता कि ये लड़का बिल्कुल भी नहीं कमाएगा बट जिस तरह की जिन्दगी तुम्हारे पिताजी ने तुम्हें दी है ये लड़का तुम्हें बिलकुल नहीं दे पाएगा और तुम उस लड़की के साथ भाग जाती तो तुम्हारे डैड का पॉलिटिकल करियर फिनिश हो जाता पता नहीं लव के लिए सभी सेल्फिश क्यों हो जाते है तुम अपना लाइफ पार्टनर चूस करो गलत नहीं है लेकिन उसके लिए उमर और समझदारी की भी जरूत है देखो वो लड़का तुम्हें बचा नहीं सका अब तुम्हें मेरे हवाले करके खुद भाग गया वो मेरे लिए आएगा तुम लोग सपनों में जीते हो अकिकत दिखाई नहीं देती तुम्हारे फ्रेंड ने तो कुछ और ही कहानी बताई थी उस इडियत दीपक के कहने पर मैंने प्रभू को अवाइड किया था फिर किसी प्रॉब्लम के वज़े से दीपक घार चला गया और तभी कार्थिक लाओ मैं तुम्हारी फीज पर देती हूं इलो थैंक्स तूजो सोची तोनों के अलाम है इसके प्रॉब्लम क्या है यू मुझे क्यों फोलो करता रहता है रहता है रजलोग यू और आवाइडियम ही इस एवाइडियम रभू दीपक ने मुझे तुम्ह चीप काटेगरी की लड़के हो अम कल सुबह बात करेंगे तुम अभी नशे में हो जाओ क्या प्रोव जाना इस भूलना मत ब्रोव इना मत तू अठीक है जाते देख भाई मैं तरह को देख रहा हूं हां अरे तेक कर चल विखर नहीं बल्कुल ठीक हूं तुम अभी नशे अब किसी ने कुछ कह तो तुम्हारी सोच बदल गई तो तुम्हें पागल नहीं तो और क्या कहूं तुमने मेरी इंसल्ट की है I don't want to talk to you इस वक्त मैं भी तुमसे बात नहीं करना चाहता क्योंकि तुम नशे में आओ चलो यहार दिमार्ख कराव गया है तुम्हार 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 तुन्हीं हो नहीं गूए अब ऐसा क्यों पूछ रही है ऐसे ही पूछ रही थी ऐसा करो जल्दी घर आजो कल मेरा न्यूज छपने वाला है ही मेरे साफंब रही क्या हर पांच मिनेट में क्योंने र法 और तो मेरे पैसे बचेंग के इसे लिए है आप एक अर्ड के नहीं यहां कि नहीं सब्सक्राइब। इस पैक को पी बिना मैं नहीं जाओंगी लास मत लिखा बोला ना चल बहार निकल जल्दी तू को इस पैकर जाएगी चाल इंतु है अपली स्वाइगी यृ जल्दी भी आपढ़ा मुझे भार जाओ जाओ जलुदा में भांगो जाओ विजह पारागी, यहले, बहुत हैकल यहानों, तुमे, आज में तेरी सारी हैकले निकाल कर रख दू। यहले, हाँ थात यह मिले पड़िते थ। अधी करो अधूद करो, शोब्स अधूद करो शोब्स बाइब, जो हुँदि आएउद। पूरे एंग्रेंस ब्लोक करता हो तो यह बहुर नहीं जाएगा जो बहुत को यहां दे कर आओ जो प्रिब तक नहीं आती यहीं रुको साब फिर मैं बताता हो तुम लोगों या आगे क्या करना है तुम यहां रुको आप यहां आज आगे करना है अब देक्टो ना हम चलो टूछ था बञए दखाथ ने मेरे अथमियों पे हाथ उठाथ थाथा थाथाथा यौच य९। रूकौप प्रभू मैं भी तुम्हारे साथ चाहती हूँ भोलूंग मेरे डाइट की पार्टी के लोगते मुझे देखेंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगी प्रभू एमजेंसे दिस साइड़ को हुए है इस थी और दो है कि पुरूंग सब्सक्राइब रर्तिका बोड़ से बूस्टाइब बश्सक्राइब प्रभू अवर डॉक्टर, डॉक्टर, प्लीज डॉक्टर, पुलीस केस की ज़रूरत नहीं है इस एन इमर्जेंसी केस, मुझे एक्सिदेंट रिपोर्ट सब्मिट करनी पड़ेगी उसके पेरेंट्स को आने को बोलिए, प्लीज डॉक्टर, हम घर बताये बिना पाटी में गहे थे अविनाश पाटिल की बेटी है सर, क्या बोला, पॉलिटिशन अविनाश पाटिल की बेटी, बड़े लगों की प्रॉब्लम उनके बच्चे ही होते है, डॉक्टर ने काया इंतिजार करना पड़ेगा, तुम खड़ी क्यों हो बैटो, हां बोलो, यार मैं कार लेकर आया हू कहां खड़ा है, ठीक है मैं रिटिका रिटिका, हुद्टिका, चाए या कॉफी पियोगी, बौत गर मैं, अगर मैं निशा के परेंट्स के तौर पर तुम्हारे डाट का नाम नहीं लेता, तो एलाज नहीं होता, कि कम से कम एक बार तो उनका नाम किसी अच्छे काम के लिए यूज़ हुआ है पैसे देवसाई कितने हुए है वो बिल्कुल ठीक है अच्छा हुआ उस दिन तुम थे नहीं तो पता नहीं हम क्या करते अब मैं कभी भी ऐसे किसी भी जगा पर नहीं जाओंगी लेकिन इसके ब से तुम हमेशह ऐसी रहते हो एसा ही मतलब इतने बैलेंसट इतने में अच्छू डियूर एक प्रोफेसर की तरह है किखा अ कि अ हुआ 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 है हुआ हुआ है की पुगा जी पुगा जी अखिश्य के गर से उसी के साथ ही आरही हूं मैं इसाल निश्जा के घर से उसी के साथ ही आरही हूं मैं जूट भी बोल रही है पूछो उससे कहां गई थी निशा के घर पर थी बुवाजी देखो तो पुसा मत करो इसे यहां रहने की ज़रूट नहीं है अपने साथ ले जोई से भाईया लेकिन इसके पढ़ाई करेगी तारे सब्जिक्ट में फेल है यह आर्ट्स लेना चाहती थ मंत्री पटेल से सवाल पूछने पर रिपोर्टर्स के वज़े से हॉस्पिटल में भरती है और यह सवाल पूछने पर मंत्री अभिनाश पटेल ने उस पर रिपोर्टर पे हमला किया इस वज़े से अभिनाश पटेल के घर के बाहर लोगों ने घिराओ किया है पर अभिनाश पटेल है कि रिपोर्टर से माफी माइने को अब तक तयार नहीं हुए है मंत्री अभिनाश पटेल अपने पॉलिटिकल पावर का मिस यूज कर रहे ह हैं इस खबर की आगे की जानकारी के लिए आप लोग हमसे दुड़े रहे हैं मेरी फ्रेंड को हॉस्पिटल में एड्मिट नहीं कर रहे थे इसलिए मैंने डाट का नाम यूज किया सबसे कहता हूं बच्चों की परवरिश अच्छी करनी चाहिए पर मेरी ही बेटी नलायक है किस्मत ही पूटी हुई है यह यहां रही तो मेरी राजनीती पर असर पड़ेगा इसे अपने साथ गाउं ले जाओ सिर्फ एक ही साल की बात है भाईया लड़की पढ़ी लिकी हो कम से कम इसे ग्रैजुएशन तो कर लेने दो भाया मेरे डाट को अपनी फैमनी से साथा पॉलिटिकल करियर की जंता थी अब सौरी मेरे वज़े से तुम्हें बहुत तकलीफ हुई ना इस ओकी अभी तो तुम ठीक हो ना मुझे प्रभू का नंबर दे सकती हो ओके लिकिन तुम्हें उसका नंबर क्यों चाहिए मैं उसे थैंक यू कहना चाहती हूं और उसके साथ डिनर पर जाना चाहती हूं अब वट अबाट यॉर बॉइफ्रेंड जब मुझे उसकी जरूरत थी तो वो नहीं था वो मेरा बॉइफ्रेंड नहीं हो सकता मैं फैसला कर लिया मैं प्रभूस नंबर लगता है मेरे फोन में कोई प्रॉब्लम है लेकिन मैं उसे कह दोंगी कि तुम्हें उसका नंबर चाहिए क्यों चाहिए निशा तुम्हारे साथ डिनर पर भी जाना जाती है ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं जा सकते है लेकिन वो तुम्हारे साथ अखेल में बताओ क्या करो नो नो मैं तो स्फ बता रही हूं तुमहारा जो मन करता है वह तुम करो वह कहा है क्लास्रूम में ए टो प्रभू से कहा दिया जूट बुलवाया इसलिए फिर भी मैंने तो सची बोला है क्या मतलम मैं तुम्हारे साथ जाना चाहता हूं ए जाना सारे दोस्त पागल है उट-पटांग बाते करते रहते हैं है लाइक्ट वाठी सेड़ एधन वसरी है 13 थिया कहते है कि मैं उनके लाश के पास यह समझ कर सो गई थी कि मेरी मॉम भी मेरे पास सो रही है मॉम कैसी थी क्या बाते करती थी कुछ भी याद नहीं सिर्फ उनका ठंडा शरीर याद है आज भी उनके बारे में सोचती हो तो डर लगता है मॉम के नहीं होने के वज़ा से डाट ने मुझे इंटरनाशन बोर्डिंग स्कूल में डाल दिया वो स्कूल में भी मुझे मॉम की याद आती थी लेकिन उनके ना होने की वज़े से इन सिक्योर वाली फीलिंग रहती थी बले इस साथ में कितने भी लोग हो, मुझे अकेले होने का एक अजीब सा डर रहता था और उस डर को हटाने के लिए मैंने एक फ्रेंड बनाया, वो था टेडी स्कूल में दीपक जैसे बहुत फ्रेंड थे मेरे, लेकिन टेडी के जैसे वो सिक्योर फिलिंग मुझे कोई नहीं दे पाता था वो फिलिंग मुझे सिर्फ तुम्हारे साथ महसूस हुई तुम्हारे साथ लगता है कि मुझे लाइफ में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं हो सकती है कभी-कभी तुमसे बात करते वक लगता है कि मैं अपने आप से बात कर रही हूँ मैं तो ये भी नहीं जानती प्रभू कि तुम मुझे पसंद करते हो या नहीं तुम्हें पसंद नहीं करता तो तुम्हारे साथ नहीं होता, तुम्हें बता दिया कि मैं तुम्हारे लिए कितना इंपोर्टन हूँ, लेकिन मैं नहीं कह पाया कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, और तुम मेरे लिए सब कुछ हो, अब जबकि तुम मेरी फीलिंग्स जान जैनों से मुझे कुछ अजीब साही फील हो रहा है एफरी सेकिंड आइ तिंक फ्यू और तुम से बात करने के बहाने ढूंटी रहती हूं अगर तुम मेरे साथ होके तो मुझे लड़कों निकालना ही होका तुम इंतिजार करो मैं चेंज करके आता हूं फिर बाहर जा कर बात हुआ है अधिका तुम इमोशनल हो रही हो हमारा यहां बात करना ठीक नहीं है मैं यह सिफ बात करने नहीं आए हूं अधिका मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूं लेकिन यह वक्त इन चीजों के लिए सही नहीं है तुम कितने बोरिंग इंसान हो जब देखो तो एड़ाइस ही देते रहते हो लेकिन इस पूरी दुनिया में मुझे यही बोरिंग इंसान पसंद है तुम्हें मेरे बारे में कुछ जानना है मेरे दोस्त के पिताजी प這邊ना रहे थे तब एक पुलिस वाला उन्हें तंग कर रहा था यहां था कि उन्होंने जान देने का फैसला कर लिया ऐसिव फिर एक दिन मैंने और मेरे दोस्तों ने मिलकर पुलिस वाले की बहुत पटाईई की उस वक्त तो मेरे दोस्त ने पिता जी का घर बना लिया लेकिन पुलिस वाला केस अब भी खत्म नहीं हुआ दो महीने में एक बार कोट में आजरी देनी पड़ती है पता नहीं केस कब खत्म होगा ये सब मुझे बताने की जरूरत नहीं थी फिर भी तुमने बताया मुझे बहुत अच्छा लगा जब तुम मेरे साथ होते हो I feel so happy I want to share that happiness with you मैं समझ सकता हूँ लेकिन आज हम कुछ ऐसा करेंगे जिसके वेज़ा से कल पच्टावा हो ऐसा मैं नहीं चाहता इसलिए रोक रहा हूँ क्या हुआ I love you so much उस वाग वर जो भी मुझे करने को कहता मैं कर देती यह प्रभू भी जानता था लेकिन उसने कोई फायदा ने उठाया इन फाक्ट उसने मुझे समझाया आओ दीपक अब ही याए क्या तर्वासा नौक करके आना चाहिए था तुम इसके साथ दोस्ती मत रखो उसने तुम्हारे बारे में बहुत बहला बुरा कहा वह अच्छा लड़का नहीं है वह तुम्हें पसंद करता है लेकिन कभी कहनी पाया इसलिए वह मेरे बारे में जूट बोल रहा था बाकि लड़का अच्छा है वह तुम बहुत अच्छे हो तुम्हारी बाते सुनने के बाद मुझे लगता है कि वह तुम्हें लव नहीं करता बल्कि एक्स्प्लाइट करना चाहता है जो इंसान अपनी गल्फ्रेंट के साथ रहना नहीं चाहता है घूर अशुर उसका कोई अल्टीरियर मोटिव ज़रूर होगा तो मैं आपको यह बता दो कि जब मैंने उससे मुझे भागा कर ले जाने को कहा प्रभू प्रभू के बाद मेरे डायट मुझे बुआ के घर बेज रहे हैं और आज किसी को मेरा पासपर देकर बारे में बात क रहे थे मुझे कहीं नहीं जाना प्रभू मुझे अभी के अभी अपने साथ ले चलो प्लीज प्रभू प्लीज अपने साथ ले तुमने कहा मैं नहीं मिलूंगा तो जान दे दोगी इसलिए आया हूँ अगर तुम जान दे दोगी तो मैं जान नहीं दूँगा लेकिन मुझे हर पल, हर वक्त एक दर्द महसुस होगा क्या तुम्हें ये मन्जूर है? मैं तुम्हारे साथ हमेशा खुश रहना चाहता हूँ सब कुछ बिल्कुल ठीक हो जाएगा मैं तुम्हारे साथ हूँ उस दिन वो मुझसे कह कर गया कि मेरा घर से भागना ठीक नहीं है मेरे डाड ने मुझे घर में बंद कर दिया उस दिन इशा से खबर पहुँच आई कि वो एक्जाम के आखरी दिन मुझे ले जाएगा रितिका तैयार हो ना? चलो वो जो कर रहा है प्लानिंग के साथ कर रहा है इसलिए दावे के साथ कह सकती हूँ कि वो मुझे लेने के लिए जरूर आएगा जितना भी समझाओ यह लड़किया समझती नहीं है बॉइफेरेंट कोई सूपर हेरो नहीं होता ही इस दिफ्रेंट वो मुझे लेने जरूर आएगा है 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 प्रभु काचाव, प्रभु प्रभु प्रोन प्रीस प्रीस ऑाफ को खॉच को जहीे जिए प्रीस बाफ को खाम को सन जो खूऊ लभूह। लभू.. उसे झौछी उन्ष। लभू.. लीज्ण.. no.. लगूष.. लेका.. लेकें, wrangा.. हाँ! दवाँ! हाँ! अवाँ! दवाँ! दवाँ! गड़ी में बेड़ो, मैं तुम्हें कुछी नहीं करूग टायर लगाओ, टोड़ो, टायर लगाओ, प्रभु डॉन्ट परी, इसे मेरे टायर ने भेजा, यह मुझे कुछ नहीं करेगा, प्रभु डॉन्ट परी, अच्छा इसी बात है, प्रभु प्रॉन्ट अजयर लगाओ, तुम मुझे मलेगा, मुझे मलेगा, दोड़ो, अच्छा प्ली, अच्छा बंकली के बापर, मुझे एक सेट से बात है, दूसरे सेट बगाया, साव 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 थोड़ी देर में वो ठीक हो जाएगा तब तो आपको चंता करनी जाहिए हम कि अब है कि अब तुम कहां हो तुम आपर्वति में तुम काफिदे से ट्राइ कर रही थी स्विश्ट ओफ उता रहा है क्या बात है मैं कुपम में हूं कुपम में क्या कर रहे हो वो पटेल की बीटी की एक बड़ी लव स्टोरी है अपनी लव स्टोरी जैसे ने अपने जैसे नहीं है चोटे बच्चे है नथिं सीरियस आपको उससे क्या लेना देना अर्जुन की पाठी का याद है ना या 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 I'll be on time अच्छा अर्जुन को सप्राइज क प्लेट छोटी होती है लेकिन सही जगह रखी जाए तो बड़ा कांग करती है खुलो से एरे पास गन है मैं शूट करतू गन से शूट करने के लिए तुम्हें 30 सेकंड तो लगेंगे और इस ब्लेट से गला काटने के लिए सिर्फ तीन सेकंड काफी है रिदेका हटकड़ी लेकर यहां हो मैं ना दो सर को मैं तुम्हें वान करता हूँ तुम पच्छता होगे पीछे आटो हाँ ए प्रभू रितिका उसके साथ मज़ जाओ प्रवाई यह ड्राइबर भाई जरा इधर आना जल्दी आओ डैजबोड में चामी जल्दी निकारो अलो रामु तुम्हारे आत्मे को उसका बॉइस टेक करने के लिए को अब आसा क्यों करें सर्थ वो अक्यूज़े सार हमें करना होगा उसने मेरे गले पर ब्लीड अखा था यह डिन्त बलीब ताटने कर देश कर देश कर देशा कर देशा था कि अइंड ने लिए अगांकषन धांस अब का अधर अधर जड़ा ऑट जो मैं कहता हु आँड करो तुम्हारे आँ अब西ट कर देशा एलो मैं आपा उन्याट आप प्र अधर इंड आप हैं अभी बोलिए सर, एक वोईस ट्रैक करनी है, नहीं सर, मैं अभी नहीं कर पाऊंगा, फोन करके बोल रहा हूं इसलिए ना कर रहे हो, यह बहुत अर्जेंट है, नहीं तो मैं खुद ही आ जाता, एसी साहब ने बोला इसे तुरंट करना है, जाहे कैसे भी, अभी नहीं हो सकता सर, मै मैं वाइस सेंपल बेस को, आपरवती, बोलो, मनोज सब रड़ी है, तुम आओके तो स्टार्ट कर सकते, मेरे ये वेट मत करो, मैं जल्दी आजाओंगा, उसके फ्रेंज आगे, उसके फ्रेंज को आगे, उसके फ्रेंज को आकर एक घंटा हो गया, अर्जुन तुम्हारा स्टार्ट करो, मैं आकर की जॉइंट करूँगा, मनोज ये गलत है, पहले ही बता देते हैं कि तुम नहीं आओगे, तो मैं अर्जुन को समझा देती, वो अपने फ्रेंज को कह रहा है कि तुम्हारे आने के बाद ये का लिगा, अर्जुन को फोन देना, अर्जुन दाट क अल सेट सर, अब वो दुनिया के किसी भी कोने में जाकर बात करेगा, उसे पकड़ सकते हैं क्या हुआ तुम्हें, अब तक तो सब रेलेटिफ्स को पता चल गया होगा, घर पर कितना हंगामा हुआ होगा किसी से बात करनी है, सिर्फ बुआ से क्या हुआ, फोन का जवाब क्यों नहीं देते, आपकी बेटी को वापस लाने से भी वो शायद आपके साथ नहीं रहेगी क्या बात करेगी, वो लड़का उसे छोड़ी नहीं रहा है सर, उसके पीछे ही लगाए मनोज, उसे ज़रा ठीक से समझाओ, आपकी बेटी फिर से उसके साथ भाग गई सर, जा बकवास करो, मेरी बेटी तुम्हारे साथ थी, वो थी सर, बड़ भी नहीं है, तुमसे नहीं हो रहा तो कह दो, मैं अपने तरीके से इस मैटर को डिल करता हूँ, सर, आप टेंशन मत मुझे अच्छा है कि वो मर जा है, ओ, ओके सर, मुझे थोड़े टाइम दीजिए, ऐल कॉली बैक, हलो, हलो, बुवा, मैं प्रभु बोल रहा हूँ, अ, रितिका आपसे बात करना चाहती है, एक मिनिट, सर, उसे लोकेट कर लिया, वो इसी एरिये में है, आप लोकल पुली स्टेशन को इंफॉर्म कर दीजिए, और अपने आदमी को बेह दीजिए, यह अन ओफिशिल केस है, तुम अपने लड़कों को बेजो, फोटो सागी यह मुरली अपतक आया क्यों है, वो देखो, वो आगया, मुरली, यह कबसे तरा वेट कर रहे थे हम, कितनी देर लगा दी आने में तुने, आते वक्त रास्ते में दारू सस्ती मिल रही थी, तो वही पीने लग गया था यार, यह क्या मुरली, यह भी कोई पीने का ताइम ह तारूप यह यह इसले तो सच बोल रहा हूँ, यह रूख, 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 रूख! वो देखो, वह है ना मो? लगता है ये लोग हमें टून रहे हैं, चलो यासे हैं कर दो देखा है कर दो ये लोग अ कर दो फिर लोग है औरे आफ देए है लो दो कर दो दिया दो लोग है मूरली का है एसी को फोन करो मूरली को फोन आगया हाँ मूरली बोल हलो प्रभू को फोन दो प्रभू को हलो प्रभू तेरे फ्रेंट का एक्सिडेंट होगी है वो अभी मेरे पास है कंडिशन बहुत सीरिस है तुरांट ट्रीट्मेंट करनी पड़ेगी उसका जिन्दा रहना यहां ना तुमारे हाथ में मैं जैसा कहता हूं वैसा करोगे तुव जिन्दा रहेगा प्रभू वो जूट बोल रहा है उसने मूरली को मार्कर उसका फोन ले लिया होगा मैं जाकर देखता हूं उसे मुझे सब सुनाई दे रहा है तू कहां जाकर देखेगा अरे मैं तू मिर्ट में आता हूं मुली हमारे पीछे ही था करतेकसल मेरी बात मान लो तुमारा दोस्त बच जाएगा मुझे वो लड़की चाहिए उसे मेरे पास छोड़ दो और तुमारे दोस्त को ले जाओ टाइम इस रणिंग आउट प्रभू फैंसला तुमारे हाथ में तुम्हे वो लड़की चाहिए या दोस्त चॉइस यॉस क्या हुआ प्रभू बोल क्या हुआ प्रभू प्रभू क्या हुआ बोल ना मुडली की गाड़ी ना पुरी ना रास्ते में पड़ी थी यार पुरी तरह देमेज हो गई है वो वा कोई भी नहीं था मैने आस-पास देखा पुर्ली कहीं नहीं देखा यार अजहाए पुर्ली ने रास्ते पली ता यार पूरी आदि आदि उसे कही कुछ वह गे यह तो रास्ते में मुरली का फून भी पड़ा हुआ था यार। हलो मुरली का एकसिदेंट हो गया। क्या एम्बुलेस को फोन किया। अगल बगल में कोई हॉस्पिटल है या नहीं। जी जू मुरली पुलीस वालों के पास है। पुलिस वाले ने हमें फॉन करके बताया। वो चाहता है में रितिका खुलेकर नए चितुर बाइपास रोड के पास जाओ। अग में क्या करो। तुम वहीं पर वेट करो, मैं किसी को भेजता हूँ। तब तक मुरली को कुछ हो गया तो? कुछ नहीं होगा उसे। और बुलाए तो अकेले मत जाना वहाँ। मेरे दोस्त मेरे साथ है। तुम रितिका को उस आद्मी के हवाले कर दोगे। इतना रिस्ख हम लोग ने इसलिए लिया था। क्यों भाई उस दिन हमें अंडर्वेर में खड़ा किया था ना हमारी कितनी बेज जाती हुई थी। बदले में हमें भी कुछ करना होगा। अगर दुनिया को पता चल जाएगा उसकी बेटी तेरे साथ भाग गई है तो वो राजनिती नहीं कर पाएगा। उसका राजनिती करियर खटम हो जाएगा। इसलिए तो हमने इतना रिस्क लिया है तेरे प्यार के खातिर नहीं। मुली से ज्यादा क्या ये नहीं। तुम तुम दुनों का प्यार इंपोर्डेंट है। अच्छा कंफ्यूज मत कर। तू जा मुली का मेटर हम सहाल लेंगे। मैं वापस चली जाती हूँ। मैं जिंदीकी पर तुमारे साथ खुश रहना चाहती थी। लेकिन अमारी मज़े से अगर मुली को कुछ हो गया तो मैं जिंदीकी बार कुछ को माप नहीं करपाओं की प्रभू। उसे कुछ नहीं होना चाहिए। अच्छे वापस में चलो। उसे कुछ उसे कुछ कर भाम करता है रहीं दूजूिए़ दोने गाने डूजू दूएफ़ दोने गाती दूएट्टों दूएब अगांगा जुएब दूएब लिर से लौसे साने लिरुटे लिरु करते हैं थाइद, होण दूद काहिए रड़ा ह् कि अर्णार सीमit में बड़ा होण कुछ की काहिएद, चुछ काहिएद, चुछ काहिएद, ौस्ट आफब अरिफ काहिएद, कि अटे पता सम्का गजया थाइव ए खड़िव रसा ये इन से झाल आग करतों तो जाल आग मत वाल मत वाल है faço जाल आग करते हैं ए य लाल पिए याल आग प्स कर दो प्मोर किरे को कि भूबानु पर्माज़ कोुछ। हुआ अग्थ। कि अग्थ। कि अग्ध। कि अग्ड़ू कि अग्फलू कि अग्थलू कि अग्फलू कि रोड तर जाने के लिए पोई तो रास्ता होगा सार हां दे रहा है कुछ दिखाए नहीं दे रहा है हाँ पारोधी मैं मैं बात में बात करता हूँ मैं बिजी होगे कि दिन तुमने हमारे बेटे को उला दिया ऐसा भी क्या ज़रूरी काम है थाँ अचिरिस में नहीं आती दो बात मत करो बहुत इंपार्ट काम है तुम समझ नहीं रही हो, वो बहुत गलत लड़का है मेरे पिताजी ने भी तुम्हारे बारे में यही कहा था चोड़ो मुझे ब्रबू ब्रबू़! ब्रबूज! ब्रबू़! वो उसे मारने तक गया और तुम कहती हो कि मैं उसे छोड़ दूँ हम दोनों ने जो किया था ये दोनों इस वक्त यही करने है तुमने प्यार किया तो सही था दूसरा को इकरे तो गलत है तुम्हारा लेक्चर सुनने के लिए मेरे पास टाइम नहीं है सुनने है ईव तुम्हारा कि हमतने दुम्हार किlegtने दुम्हार्ड छो गुम्हार्ड ये क्रद्रक्ष्ष प्रड़ अख व म सक publicity क्रद्रक्ष व defensive